दोस्तों नमस्कार। 2020 में मारुति सुजुकी अपनी ऑल्टो का नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च करेगा। नई जनरेशन की ऑल्टो में आपको पेट्रोल इंजन के साथ साथ इलेक्ट्रिक ऑप्शन भी देखने को मिलने वाली है और भारत में लॉन्च होने वाली ये एक सस्ती और शानदार इलेक्ट्रिक कार होगी। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन फीचर्स के बारे में जो आपको नई जनरेशन की मारुति सुजुकी ऑल्टो में देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों अगर इंजन्स की बात करें तो भारतीय मार्केट में लॉन्च होने वाली मारुति सुजुकी अल्टो में आपको 800 सीसी का पेट्रोल इंजन और 1000 सीसी का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा। इसमें मिलने वाला 800 सीसी का पेट्रोल इंजन 50 bhp के करीब पावर देता है, जबकि इसमें मिलने वाला 1000 सीसी का पेट्रोल इंजन 60 bhp के करीब पावर देता है। इसमें मिलने वाले 800 सीसी के पेट्रोल इंजन की माइलेज 24 किलोमीटर के करीब होगी, जबकि 1000 सीसी के पेट्रोल इंजन की माइलेज 23 किलोमीटर के करीब होने वाली है। इसमें मिलने वाले ये इंजन 5 स्पीड की मैनुअल और AMT की गियरबॉक्स ऑप्शन में ऑफर की जाएंगे। नई जनरेशन की ऑल्टो में आपको इलेक्ट्रिक वेरिएंट की ऑप्शन भी देखने को मिलने वाली है। इलेक्ट्रिक वेरिएंट में लॉन्च होने वाली मारुति सुजुकी अल्टो की ड्राइविंग रेंज 200 किलोमीटर की होगी। इसका मतलब ये हुआ कि एक बार चार्ज करने से आप मारुति सुजुकी की इलेक्ट्रिक अल्टो में 200 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकते हैं। और नई ऑल्टो में आपको एसी चार्जिंग और फास्ट डीसी चार्जिंग की ऑप्शन देखने को मिलेगी। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो भारत में लॉन्च होने वाली ये अब तक की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार होगी। अगर एक्सटीरियर की बात करें तो भारतीय मार्केट में लॉन्च होने वाली नई जनरेशन की मारुति सुजुकी अल्टो में आपको 3.4 मीटर की लंबाई, 1.52 मीटर की चौड़ाई और 1.5 मीटर की ऊंचाई मिलेगी। मारुति की नई अल्टो में आपको 2.3 मीटर के करीब व्हील बेस मिलेगा और इसमें आपको 160 मिलीमीटर की ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगी। मारुति की नई अल्टो में आपको नए डिजाइन की सुजुकी की बैजिंग के साथ फ्रंट ग्रिल, एक्लिप्स शेप में नए डिजाइन के headlamps, LED day time running lights, LED tail lights जैसे फीचर इसके एक्सटीरियर में देखने को मिलेंगे। कुल मिला के आपको बता दें कि नई जनरेशन की मारुति सुजुकी अल्टो की एक्सटीरियर लुक बहुत ज़्यादा शानदार होने वाली है। अगर इंटीरियर की बात करें तो नई मारुति सुजुकी अल्टो के इंटीरियर में नए डिजाइन के सॉफ्ट टच डैशबोर्ड के साथ सात इंच तक का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिलेगा, जो कि एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो के फीचर को सपोर्ट करेगा। इसके इंटीरियर में सुजुकी की बैजिंग के साथ ही स्पोक का compact steering wheel, manual AC, five person की seating arrangement, large door pockets, bottles and cup holder, cooled storage glove box, all seats with headrest, all power windows, large boot space जैसे शानदार फीचर इसके इंटीरियर में देखने को मिलेंगे। सेफ्टी के लिए नई जनरेशन की ऑल्टो में high strength steel body, dual front airbags, ABS with EBD, reverse parking camera with parking sensors, speed alert system, speed sensing auto door lock, ISOFIX child lock, driver attention warning system, speed sensing auto door lock जैसे शानदार सेफ्टी के फीचर देखने को मिलेंगे। भारतीय मार्केट में लॉन्च होने वाली मारुति सुजुकी की नई ऑल्टो एक अनुमान के अनुसार 2.8 लाख रुपीस की शुरुआती कीमत में लॉन्च की जाएगी, जबकि इसके टॉप वेरिएंट की कीमत 4 लाख रुपीस तक जाने की उम्मीद है। इलेक्ट्रिक वेरिएंट में लॉन्च होने वाली मारुति की नई अल्टो एक अनुमान के अनुसार साढ़े पाँच लाख रुपए तक की शुरुआती कीमत में लॉन्च की जा सकती है। आप हमें बताएँ कि आपको मारुति सुजुकी की नई ऑल्टो कैसी लगी। धन्यवाद।